अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Razia 's Channel आज आपके लिए लेकर के आया है एक बहुत ही बेहतरीन। क्या आपके सवालात हैं अगर कि Job interview में जाते समय हम किस प्रकार का हेयर स्टाइल रखें, किस प्रकार के ड्रेसेज पहनें, अगर आप ये सोचती हैं तो आज का हमारा ये वीडियो आपके लिए है और आपके इन सारे सवालातों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप ये भी जानना चाहती हैं कि Job interview में जाते समय हम किस तरह से अपने आप को makeup करें, क्या लगाएं, कैसे makeup करें, किस तरह से ज्वेलरी पहनें। अगर ये है तो आज का हमारा ये वीडियो आपके लिए है। सबसे पहले बात आती है कि Job interview में जाते समय कौन से कपड़े पहने जाएं। अगर कपड़ों की बात हम करते हैं तो कपड़े आपको फॉर्मल ड्रेसेज ही यूज करने हैं। फॉर्मल ड्रेसेज हम आपको इमेज के ज़रिए आपको दिखा रहे हैं। ये सारे कपड़े आपको फॉर्मल ड्रेसेज में आते हैं। इसके अलावा भी कुछ कपड़े हैं जो फॉर्मल ड्रेसेज में आते हैं, जैसे कि सलवार सूट। सलवार सूट भी एक फॉर्मल ड्रेसेज है और ये सिंपल होना चाहिए। साड़ी ये भी एक फॉर्मल ड्रेसेज है और ये भी आपको ख्याल रखना है कि आपने जो साड़ी पहनी है वो सिंपल होना चाहिए Job interview देते समय। अब बात आती है makeup की। अगर हम makeup की बात की जाए तो आपको अपना सीटीएम यूज करना है। इसमें आपको एलोवेरा जेल लगाइए। एलोवेरा जेल के बाद आपको फाउंडेशन का यूज़ करना है। फाउंडेशन का आप यूज़ हल्का करेंगे ताकि ओवर makeup ना लगे। ओवर makeup यहाँ आपको ज़रूरत नहीं है, इसलिए आपको कम लगाना है, यानी कि थोड़ी सी मात्रा में लगाना है जिससे आपका शाइन बढ़ जाए। अब बात आती है कंसीलर कि क्या Job interview में जाते समय हमें कंसीलर का यूज़ करना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों, Job interview में जाते समय हमें कंसीलर का यूज़ करना चाहिए। जिनके आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स है वो ख़ास तौर से अपने Job interview में जाते समय कंसीलर का यूज़ करेंगे। कंसीलर का यूज़ आप थोड़ी मात्रा में करेंगे, डॉट डॉट कर करके, और इसे makeup ब्रश से ब्लेंड कर दें। उसके बाद आती है अब बारी फेस पाउडर की। फेस पाउडर भी आपको हल्का टचअप करना है फेस से गर्दन तक। बात आती है अब आई शैडो की। आप आई शैडो का यूज़ करते हैं तो आप अपने कपड़ों के, यानी जैसे आपने कपड़े पहने हैं उस तरह का आपको हाई आई शैडो यूज़ करना है। और इस बात का ख्याल रखें, आई शैडो आप यूज़ कर रहे हैं तो वो हल्का हो।
काजल आप लगा रहे हैं तो काजल आपको आई शेडो के बाद काजल आप यूज़ करेंगे और काजल आपको हमेशा अपने वाटर लाइन पर यूज़ करनी है। और उसके बाद आपको यूज़ करना है आईलाइनर। आईलाइनर आप यूज़ करेंगे। जिस तरह का आईलाइनर आपको अच्छा लगता है, पेन बेसेज में, लिक्विड बेस में या पेंसिल बेसेज, जैसा आप चाहें। बात आती है अब भाई, क्या मास्करा का यूज़ कर सकते हैं? जी हाँ, Job interview में जाते समय आप हल्का सा मस्करा का टचअप दे सकते हैं, इससे लुक आपका और भी अच्छा हो जाता है। अब बात आती है ज्वेलरी कि हमें ज्वेलरी किस तरह से पहननी है। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि Job interview में जाते समय आपको अपने जो ज्वेलरी पहना है वो हेवी ज्वेलरी ना हो। इमेज के माध्यम से हम आपको दिखा रहे हैं कि आपका जो ज्वेलरी हो वो इस तरह से हल्का हो। कान में आप टॉप्स पहन सकते हैं हल्का, और एक गले में चेन और लॉकेट हल्का, जैसा कि इसमें इस इमेज में आपको दिखाया जा रहा है। हमने इसे आपको दिखाने समझाने के लिए दिखाया। जहां बात आती है रिंग्स की कि किस तरह का रिंग्स पहने, इस तरह के रिंग्स आपको छोटे साइज़ के पहनने हैं, यानी कि हेवी लुक वाले आपको ना ही कान ईयर रिंग और ना ही आपको रिंग का यूज़ करना है। इस तरह से आप यूज़ करते हैं। बात की जाए बैंगल्स की, बात की जाए चूड़ियों की, का ईयर टॉप यानी ईयर रिंग्स की, इस तरह से आप इसमें से हल्के हल्के वाले यूज कर सकते हैं। अब बात आती है कि लिपस्टिक, Job interview में जाते समय कैसा लिपस्टिक हम यूज़ करें, तो मैं ये कहूँगी कि आपको इस तरह का लिपस्टिक अच्छा और बेस्ट होता है। आप चाहें तो नेचुरल पिंक कलर भी यूज कर सकते हैं जो हल्का हो, तो ये आपके व्यक्तित्व को और भी प्रभावी बनाती है। अब बात आती है हेयर स्टाइल की कि Job interview में जाते समय हम जो अपना हेयर स्टाइल करें वो कैसा हेयर स्टाइल करें, यानी कि आपको हैवी लुक अपने आप को नहीं देना है, इसलिए इस बात का भी ख्याल रखें हेयर स्टाइल भी आपका सिंपल हो। और इस हेयर स्टाइल यानी कि सिंपल हेयर स्टाइल है और आपका लुक भी आपको प्रभावी दिखे, क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस भी होना चाहिए। हेयर स्टाइल आपको इस तरह से करना है जिसमें आप अपने आप को कंफर्टेबल महसूस कर रही हों, ताकि आपका पूरा फोकस अपने Job interview पर हो। हेयर स्टाइल की बात की जाए तो गूगल्स पर आप जाकर सिंपल हेयर स्टाइल देख सकते हैं Job interview में जाते समय, और एक ऐसा हेयर स्टाइल आप चूज़ करेंगे जो आसानी से आप बना सके, आपको समय नहीं लगे और एक अच्छा आपका व्यक्तित्व निखरे। बात की जाए कि Job interview में जाते समय किस तरह के सैंडल पहने जाएं, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि interview में, Job interview में जाते समय हाई हील सैंडल का यूज़ आप नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि आप इसमें कंफर्टेबल नहीं होते हैं, सही से चल नहीं पाते हैं। इस बात का भी ध्यान रखें कि आप ऐसे जूते और स्लीपर्स का यूज़ करें जो चलते समय आवाज़ ना निकाले। अगर चलते समय आवाज़ निकलते हैं तो इससे आपके व्यक्तित्व में थोड़ा सा किरकिरा महसूस होता है। इसलिए आप जो भी स्लीपर का या जूते का यूज करें, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि वो आवाज़ ना निकाले चलते समय और आप को कंफर्टेबल भी महसूस हो और आराम भी हो। अगर दोस्तों इस वीडियो के द्वारा बताई गई सारी जानकारियाँ आपको काम आती हैं, काम आएंगी और आप इसके मुताबिक तैयार होकर Job interview में जाते हैं तो आपकी जॉब भी पक्की हो जाएगी। तो दोस्तों इसको फॉलो करें और सबसे अच्छी बात कि आपके अंदर जब भी कॉन्फ makeup करते हैं और सही से makeup करके आप जब Job interview के लिए जाते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस का लेवल अच्छा होता है, यानी कि अपने आप में आप मेंटेन होते हैं और अपने आप को दिमागी तौर से प्रिपेयर करते हैं Job interview के लिए। हमारा आज का ये वीडियो आपको पसंद आया, लाइक कीजिए, दूसरों को भी बताइए, बेल आइकन बटन दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.